ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए, इसमें स्पंज भी बहुत ही अच्छा आया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी के वेज अप्पे। ये बहुत ही कम सामान से और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इसके लिए मैंने लिया है 1 कप सूजी, थोड़ी सी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक प्याज बारीक काट लिया है, लाल मिर्ची थोड़ी सी और नमक स्वाद के अनुसार। साथ में हम लेंगे इनो और पानी मिक्स तैयार करने के लिए। साथ ही इसके Ingredients की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में हम लेंगे सूजी। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है। इसमें मिलाएँगे साथ में थोड़ा सा नमक। इस तरह का गाढ़ा घोल हमें चाहिए होगा। जितनी हमने सूजी ली है उसका तीन चौथाई कप पानी हमारा लगा है। अब इसको आधे घंटे के लिए हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। आधा घंटा हो गया है। हम मिक्स देख लेते हैं। ये अच्छे से फूल गया है। ये देखिए, ये इतना गाढ़ा है। अभी हम इसको एक मिनट के लिए ऐसे अच्छे से मैश करेंगे। ये बैटर स्मूथ हो गया है। अब हम इसमें वेजिटेबल्स मिलाएँगे। पत्ता गोभी, बारीक कटे हुए प्याज और हरी मिर्ची। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची। लाल मिर्ची हम टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सभी कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। ये मेरे को थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इस तरह का मिक्स हमें चाहिए होगा। अब हम इसके अप्पे बनाएँगे। अप्पे पैन को हम गर्म करने के लिए रखेंगे। जब तक अप्पे पैन हमारा गर्म होता है, इसमें हम इनो मिक्स करेंगे। इनो हमें सारे मिक्स में एक साथ नहीं डालना है। एक बार अप्पे पैन में जितना आता है उसी में हम इनो मिक्स करेंगे। इसको मैं थोड़ा सा निकाल लेती हूँ क्योंकि ये एक अप्पे पैन के हिसाब से थोड़ा सा ज्यादा है।
अब इसमें हम इनो मिलाएँगे। इनो हमें लगभग आधा पाउच मिलाना है एक बार में। इनो को डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। अप्पे पैन गरम हो गया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल ग्रीस करेंगे पहले। इसको हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें एक एक स्पून जितना हम बैटर डालेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं भरना है क्योंकि ये फूलते भी हैं। इसको इतना ही भरेंगे जितना इसमें आएगा। इन सभी को मैं फिल करके तीन से चार मिनट के लिए ढक दूँगी। लगभग तीन मिनट हो गए हैं, हम अप्पे चेक कर लेते हैं। ये नीचे से कुक हो गए हैं। ये देखिए आराम से, बहुत आराम से टर्न हो रहे हैं। इसी तरह मैं सारे अप्पे टर्न कर दूँगी। ये सभी अप्पे मैंने टर्न कर लिए हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम ऑयल ड्रॉप करेंगे। इसको भी हम ढक देंगे और लगभग दो से तीन मिनट इसको पकने देंगे। लगभग तीन मिनट हो गए हैं, हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, दूसरी साइड से भी बहुत अच्छे सिक गए हैं। ये सभी सिक कर तैयार हैं, इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह मैं सारे अप्पे निकाल लूँगी और बाकी बचे हुए मिक्स का भी अप्पे हम तैयार कर लेंगे। ये सभी अप्पे बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए, इसमें स्पंज भी बहुत ही अच्छा आया है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं। इसको हम सॉस या चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.